जो चाहे माग लो, पर मुझे सुखी हुने का रहस्य से बता दो मुझे डीद आ रही है, राजा। या सूने कि? राजा हैरान था। दूसरी बार, राजा फिर बड़े दलबल के साथ आया। बोरा, बोरा। हाथी गोडे दास दासियां चितनी चाहे मांग लो पर मुझे सुखी होने का रहसे तो बता दो राजा हाथी गोडे दास दासियों के बिना भी मैं सुखी हूँ फिर कभी आना तुम्हें क्या चाहिए भुरा, मांग कर तो देखो, उसे सुखी होने का रहसे तो बता दो जो स्वयम सुख्की खान है, उसे लालज देने काम मूर्खी कर सकता है जा राजा जा, फिर कभी आना और राजा चला गया उसे समझ नहीं आया कि गाड़िवान भूरे को क्या चाहिए था कि अचानक राजा एक दिन अकेले गाड़िवान के सामने आख़डा हुआ उकुम्ह तू फिर आ गया जब तक आप सुखी होने का रहसे न बता देंगे, मैं तंग करता रहूँगा नेरी पीट खुझा सकेगा हा मलेक ना खुझा रहने दे रहने दे ठीक से बैठ जा बैठ जा ठीक से पहले ही अपने दिखावे का बोच छोड़कर आता तो मेरी पीट खुझाने से बच जाता पूछ क्या जानना चाहता है यहां कैसा रहसे है कि जिसके पास सैक्रो कमीजे है वह सुखी नहीं है पर जिसके पास कोई कमीज नहीं वह सुखी है राजे सुख का कारण कमीज नहीं आत्मा है जो यह जान लेता है कि सुख का कारण भीतर है उसे सुखी होने के लिए बहारी वस्तों के जरूरत नहीं पड़ती है पर मन तो हमेशा सुख के लिए बहारी वस्तों के पीछे भागता रहता है इसलिए राजे जो अपने आनंद स्वरूप आत्मा को जान लेता है वह वस्तुओं के पीछे भागना बंद कर देता है मैं समझा नहीं राजे आनंद आत्मा का स्वरूप है आत्मा आनंद है इसलिए आनंद भी आनंद है आत्मा के स्वरूप के कारण व्यक्ति स्वयम से हरक्षन प्रेम करता है। कि कभी कभी आत्महत्या का विचार क्यों आता है। नहीं मालिक। क्या है आत्महत्या का विचार। क्यों भावना के वश में आदमी, मन, गुद्धी और शरीर आदी को खत्म कर देना चाहता है। क्योंकि आत्म हत्या का विचार भी आत्म प्रेम को ही व्यक्त करता है जब व्यक्ति दुख और दुख देने वाले इस्तितियों से चुटकारा नहीं देखता तब अज्ञानता में आत्म हत्या को ही दुखों से चुटकारा बाने का रास्ता समझता है इतना है मनुष्यका प्रतिप्रेम कि वह अपने अस्तित्व न को भी समाप्त करदेना चाहता है शुक भीतर है तो मनुष्य बाहर संसार के पीचे स्ञिए भागता यो है क्योंकि मनुष्य जिसकी भी भीतिकम कश्य करता है मनुष्य अपनी प्रियतम वस्तु या संबंधी को भी छोड़ देता है, यदि वह वस्तु या वे संबंध दुख का कारण हो जाए, इसलिए मनुष्य सबसे अधिक स्वयम से प्रेम करता है, कोई भी व्यक्ति, चाहे वह संसार को पाने या संसार को छोड़ने की रहा पर ही क आत्मा के सुख स्वरूप का प्रमान है, यदि ऐसा नहीं होता, तो मनुष्य दुखों से प्रेम करता है, चुकि अज्यानता वश्य हम अपने आनंद स्वरूप को नहीं जानते, इसलिए इस आशा में संसार और वस्तु के पीछे भागते रहते हैं कि वह हमें छोटे यह ठीक वैसा ही है, कि जो सुखों का स्वामी है, राजा है, वह खुद को भिकारी समझ दूसरों से इसके उम्मीद करता है, यही है अज्यान की शक्ति, इसलिए राजे संबंदों का और वस्तु का सुख स्थाई नहीं होता, परंतु आत्मा का आनंद असीम होता है, वो कै जब भी हम किसी प्रिय व्यक्ति या प्रिय वस्तु को देखते हैं, तो उससे आनंद होता है, इस आनंद को शास्त्र प्रिय कहते हैं, और जब हम उस वस्तु को पा लेते हैं या उस व्यक्ति से मिले लेते हैं, तब आनंद कईगुना बढ़ जाता है, उसे मोत कहते हैं, औ उससे प्राप्त होने वाले आनन्द को प्रमोत कहते हैं। परंतु जैसे हम उस व्यक्ति या उस वस्तु से अलग हो जाते हैं, वह आनन्द भी समाप्त हो जाता है। इसलिए राजे वस्तु का आनन्द, व्यक्तियों का आनन्द इस्थाई नहीं होता है। परन्तु आत्मा का आनन्द इस्थाही और अनन्द होता है बुरा वर राजा में आनन्द पर लंबी चर्चा हुई जिसे वेदांध में आनन्द मिमानसा कहते है सात्विक आनन्द, राजसिक आनन्द, तामसिक आनन्द से लेकर अलग-अलग प्रानियों और अवस्थाओं में आनंद की अनुभूती और उसके कारणों की भूलाने विमान साकी। परंथ में राजा ने बहब रश्न किया जो इस समय हम सब के मन में है। आरे, यदि मैं ही आत्मा हूं और आत्मा कानंद स्थान, समय, जन, शरीर, मन, बुध्धी और बाहर की किसी भी वस्थू से स्वतंत्र होता है। तो मैं अनंद, असिमित और पूर्ण अनंद का अनुभव जो नहीं कर पाता। राजे, यदि तुम अपनी आखें बंद करोगे तो आंधेरा ही दिखाई देगा। जब तक तुम शरीर, मन, बुध्धी, संसार, बस्तुएं, रस, भाव और विचारों की ओर ही देखोगे। तब तक तुम उस अनंद, असिमित और पूर्ण का अनुभव नहीं कर सकोगे। इसमें घलती आत्मा की नहीं हमारे द्रिष्टी कोन की है। इसलिए राजे, यदि सुख चाहते हो तो बाहर नहीं, भीतर देखो। तो सुत्रधार, क्या इसका ये अर्थ हुआ, कि सुख की कामना ही आत्मा के अनंद स्वरूप का कारण है। तुमने ठीक समझा नटी, इसलिए पूरा जीवन हम सुख की तलाश में रहते हैं। आप जो होते हैं, पूरा जीवन उसी की ही खोज करते हैं। हम आनंद हैं, इसलिए हम अनंद सुख की अभिलाशा रखते हैं। इस सत्य को ना जानना ही तो का कारण है। इसलिए नटी, बाहर नहीं, भीतर देखो। क्ली तो देखो एत्त, आपनद में जात angry 36